नमस्कार, capital TV में आपका स्वागत है। पिछले 10-15 दिनों में राहुल गांधी लगातार इस तरह की भाषा बोल रहे हैं जिससे हिंदुस्तान की सेना में काफी नाराजगी है, गुस्सा है। वो तो सामने आकर के कोई सर्विंग ऑफिसर राहुल गांधी के सवालों का जवाब नहीं दे सकते, क्योंकि हिंदुस्तान की आर्मी की एक बहुत ही रिच परंपरा है, रिच ट्रेडिशन है कि वो राजनीति में समय बर्बाद नहीं करते। लेकिन राहुल गांधी के अनर्गल आरोपों, उनके बयानों को कोई तो जवाब दे। राहुल गांधी जो कह रहे हैं क्या वो सही है? सच कितना है, झूठ कितना है? तो आज राहुल गांधी ने हिंदुस्तान की सेना के अपमान में जो 5, 7, 6 बयान दिए हैं, उन बयानों का हम फैक्ट चेक करेंगे और ये काम हमारे साथ मेजर जनरल sp sinha साहब करेंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है। गुस्सा आता है जब राहुल गांधी इस तरह की बातें कहते हैं कि हमारी सेना पिट गई,
गुस्सा नहीं आता, खून खौलता है मनीष, खून खौलता है। जब ये लोग सर्जिकल स्ट्राइक पे बोलता है सबूत दो, बालाकोट बोलता है सबूत बोलता है, इस तरह की बातें करता है। जब आप बोलते हो कि यदि पाकिस्तान और चीन अटैक किए ज्वाइंटली तो बहुत लॉस हो जाएगा हम लोग का।
हम हार जाएंगे, वो लोग तैयार हो गए, वो ये डराते हैं।
हाँ, मतलब इसका कहने का मतलब है कि हमारी सेना कमजोर है, हमारी सेना सक्षम नहीं है टू फ्रंट वॉर सिनेरियो के लिए। ये क्या आदमी है? मैं तो बहुत कड़े शब्द का इस्तेमाल करना चाहता हूं, लेकिन मैं अपने आप पे अंकुश लगा रहा हूं, मैं अपने को बहुत कंट्रोल कर रहा हूं। मेरे मुंह में तो आ गया है, लेकिन हम वाणी अपने मुंह से नहीं निकाल रहे हैं। मैं खाली थोड़ा डिप्लोमेटिकली एक सेंटेंस बोलूंगा। राहुल गांधी, आप चीन के एजेंट बनना छोड़ दो, उसके इशारे पे नाचना छोड़ दो, आप पाकिस्तान को अपना हितैषी दिखाना छोड़ दो। मैं इसके बियॉन्ड कुछ और बोल सकता हूँ, बहुत कड़ा शब्द है तो हंगामा हो जाएगा, इसलिए मैं कंट्रोल करता हूँ।
अब ये बताइए कि जो पिछले एक सप्ताह के अंदर उन्होंने 6 बयान दिए, सबसे पहली कि वो हमारे सेना पिट रही है।
करेक्ट। उससे उन्होंने छह बयान दिया मनीष, जैसा आपने सही कहा कि पीएलए ने हमारे सेना की पिटाई कर दी।
हाँ,
हाँ। पहले मैं क्या उन्होंने कहा, उसके बाद एक, एक हम लोग सेना में सिखाया जाता फैक्ट चेक, सच क्या है उसको चेक करो, क्या वक्तव्य क्या सही है। तो पहले वक्तव्य बोलता हूँ। दूसरा, चाइना ने 2000 स्क्वायर किलोमीटर कैप्चर किया। तीसरा कि चीन से खतरा बहुत साफ है, लेकिन सरकार उसको छुपा रही है, इग्नोर कर रही है। चौथा, चाइना पूरी तरह से फुल स्विंग में एक्शन में है और लड़ाई की तैयारी कर रही है, सरकार सो रही है। पांचवा, चाइना वॉर के लिए तैयारी कर रही है और गवर्नमेंट इस बात को छुपा, अनभिज्ञ है और छुपा रही है। छठा कि टू फ्रंट वॉर सिनेरियो है, पाकिस्तान और चीन का है वॉर सिनेरियो, और यदि जॉइंटली अटैक हुआ तो बहुत ही क्षति पहुंचेगी हिंदुस्तान को। ये
मतलब किसी सारे बयानों से एक चीज़ है कि हमारी सेना जो है वो बिल्कुल काहिल है, उसकी कोई तैयारी नहीं है, उसमें कोई बहादुरी नहीं है, वो कुछ नहीं कर सकती, सिर्फ राहुल गांधी देश को जोड़ सकते हैं, बचा सकते हैं।
दोनों दोनों एक तीर से दो निशाना। सरकार भी गॉन केस है, सरकार भी एकदम नालायक है और सेना भी नालायक है।
छी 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 छी।
ये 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 आदमी और ये प्रधानमंत्री बनना चाहता है।
अब ये बताइए कि इसमें क्या क्या सच है, क्या क्या झूठ है।
अभी बताता हूं। पहला, हम लोग सेना में 62 के बाद हम पिटे नहीं हैं, पीटते रहे हैं। राहुल जी थोड़ा इतिहास पढ़ लो, तो पिटाई हमने की है, वीडियो अवेलेबल है। चाइना ने 2000 स्क्वायर मीटर नहीं कैप्चर किया, ये सच है। 2014 पर एक इंच कैप्चर नहीं हुआ है। बफर जोन में लोग आए हैं, पहले पेट्रोलिंग होता था, सपोज मान लीजिए पेंगोंग से में फिंगर पॉइंट नंबर फोर से लेकर एट तक, तो उसमें कुछ रिस्ट्रिक्शन आया, तो तो बफर जोन है, अपना जमीन हमने नहीं गवाया है। तीसरा कि गवर्नमेंट ने कोई बात नहीं छुपाई है। इतना बढ़िया सिस्टम है, ओपन है, पार्लियामेंट में डिबेट होता है, रक्षा मंत्री जी स्टेटमेंट देते हैं, वो कॉपी सबको मेंबर्स को सर्कुलेट होता है, तो छुपा कहाँ रही है। उसके बाद गवर्नमेंट सो नहीं रही है। राहुल जी आप अपने परनाना का जरा इतिहास पढ़ लीजिए। 62 वॉर हम क्यों हारे, पीओके क्यों गया, हमारे हमारे कब्जे में नहीं है, अक्साई चीन कैसे गया, तिब्बत कैसे गया, और तिब्बत कैप्चर में आपके परनाना लॉजिस्टिक सपोर्ट दे रहे थे, राशन राशन ये सब पहुंचा रहे थे पीएलए ट्रुप्स को। जरा ये तो पढ़ लीजिए राहुल जी।
और वही राइस खा के उन्होंने 62 के पे हमला किया, रिटर्न गिफ्ट जो है।
रिटर्न गिफ्ट, हाँ, तुमने भारत माता को बिट्रे किया तो उसने तुम्हें बिट्रे कर दिया। उसके बाद आ, ये कह रहे हैं कि चाइना प्रिपेयर कर रहा है वॉर के लिए। अरे कैसा वक्तव्य है भाई राहुल जी। कोई भी दुश्मन देश जिसको थोड़ी बुद्धि है, तुम्हारे पर नाना नहीं है, जो कोई थोड़ी बुद्धि है वो वॉर के लिए तो हमेशा तैयार रख करने की कोशिश करता है। ये कौन सी तुमने नया साइंटिफिक बोल दिया, ये न्यूटन की तरह ग्रेविटेशन निकाल दिया कि और ये तो हमको पता ही नहीं था, कौन सा कौन सी बड़ी बात बोल दी। तो ये हमको पता है। छठी बात कि दो front war scenario, China Pakistan, बहुत हमको लॉस हो जाएगा।
अरे राहुल भाई, थोड़ा पढ़ लिया करो। हिंदुस्तान की सेना कई दशकों से two and half front war scenario के लिए तैयार है और CDS general Rawat, general Rawat as a chief और general Rawat as a CDS, उन्होंने व्याख्या किया था कि हम लोग टू फ्रंट वॉर सिनेरियो के लिए तैयार हैं। और टू फ्रंट वॉर सिनेरियो क्या है? पाकिस्तान पहला फ्रंट, पहला फ्रंट तो मैं चीन बोलूंगा, पहला चीन, दूसरा पाकिस्तान और तीसरा हिंदुस्तान के रहने वाले अंदर जयचंद, उसके लिए भी हम तैयार हैं, सेना उसके लिए तैयार है।
अब मुझे एक बात बताइए कि ये सारी चीज़ें जो आपने बताई कि इसका मतलब है कि राहुल गांधी ने पूरी तरीके से झूठा बयान दिया। अब एक बात मुझे बताइए कि प्रधानमंत्री मोदी के आने से 2014 और 2014 से पहले भारत सरकार का इस तरीके के जिसको कह सकते हैं कि बॉर्डर डिस्प्यूट्स या फिर वहाँ पे कुछ जो तनावपूर्ण स्थिति पैदा होती थी, तो दोनों ही सरकारों में क्या अप्रोच में डिफरेंस रहा है?
देखो मनीष, बेसिकली आपका क्वेश्चन है कि कांग्रेस का क्या चाइना पॉलिसी था और मोदी जी का क्या चाइना पॉलिसी है।
हम्म,
तो मैं यदि ब्रीफ में कहूँ तो कांग्रेस की जो उन्नीस जो फेलियर पॉलिसी, चाइना पॉलिसी तो बकवास पॉलिसी थी, उन्नीस पॉइंट है और मोदी जी का करीब सात आठ नौ पॉइंट है। बताता हूँ, शुरू होता हूँ। पहला, हिंदी चीनी भाई भाई, क्या मिला हमको?
अटैक।
सिक्सटी टू वार। हम लोग क्यों लूज किए सिक्सटी टू वार? थ्रेट परसेप्शन मोदी नेहरू जी ने क्यों नहीं अप्रिशिएट किया? जो लेफ्टिनेंट जनरल ब्रिटिश आर्मी का ब्रीफ करने गया गया कि बताइए माननीय प्रधानमंत्री जी आपका क्या डिफेंस पॉलिसी है, तो उन्होंने कहा हम तो शांति प्रिय देश, हमको तो सेना चाहिए नहीं। कृष्ण मेनन बोलता yes we don't require army, बंद करो, हम तो शांति प्रिय देश है। एंटनी ने लोकसभा में कहा कि जब पूछा गया कि सेवेंटी थ्री स्ट्रेटजिक रोड्स जॉर्ज फर्नांडिस जी ने कहा था क्यों नहीं आप बनाया, तो उन्होंने कहा कि यदि चीन घुस जाएगा हमारे क्षेत्र में तो हमारा रोड इस्तेमाल करेगा। ये आदमी डिफेंस मिनिस्टर हिंदुस्तान का लोकसभा में बोल रहा है, भाई मैं तो दंग हूं। एंड I am sorry, मैं थोड़ा सा डिसेंसी का मर्यादा क्रॉस करूंगा, लक्ष्मण रेखा क्रॉस करूंगा। ये आदमी फौज में लांस नायक बनने लायक नहीं है। Antony is not fit to become lance Naik in Indian army, and वो डिफेंस मिनिस्टर बना दिया। और क्यों बनाया मैं कारण जानता हूं, बोलूंगा नहीं। उसके बाद एमओयू दो हज़ार आठ में साइन करते हैं दुश्मन देश के साथ, एक पॉलिटिकल पार्टी। एमओयू संधि साइन होती है दो देशों के बीच में, एक पॉलिटिकल पार्टी दुश्मन देश के साथ। उसके बाद राहुल गांधी कहता है कि लद्दाख में हम यदि किसान और लेबरर्स को भेज देंगे तो उठा के फेंक देंगे। मतलब किसान और लेबरर्स फाइटर जेट चलाएंगे, नेवल शिप चलाएंगे, एटीजीएम करेंगे फायर, टैंक चलाएंगे। बलिहारी है ऐसे बुद्धि की। उसके बाद राजीव गांधी राजीव गांधी फाउंडेशन में one point some three five crore से टू फाइव करोड़ पैसा आता है। तिब्बत ऑक्यूपाई करने में नेहरू चीन का मदद करते हैं, चावल दाल सप्लाई करते हैं ट्रुप्स को, पीएलए ट्रुप्स को।
उसके बाद जब D S D B O Daulat Beg Oldi air strip repair के लिए एयर मार्शल बरोड़ा ने कहा कि ये जी टी आई है, ग्राउंड ऑफ जी टी आई नहीं जी एस आई है, ग्राउंड ऑफ टेक्टिकल इंपॉर्टेंस नहीं, ग्राउंड ऑफ स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है ये एयर स्ट्रिप, ये हमारी ज्वेलर वेन है, रिपेयर करना जरूरी है। क्यों नहीं परमिशन दिया? उसके बाद क्यों नहीं सिक्सटी टू में एयर एयरफोर्स को इस्तेमाल किया गया? रफाल जब ये प्रोक्योरमेंट की बात चली तो राहुल गांधी ने बड़ी मतलब चालाकी से दो दो चीज़ पर अटैक किया। मोदी जी का मेन स्ट्रेंथ था ऑनेस्टी, चोर, मोदी चोर है, मोदी चोर है, कोना चोर गया कि मोदी चोर है। दूसरा चीज आप बहुत लोगों ने नोटिस नहीं किया, उन्होंने राहुल गांधी ने कहा कि टेक्निकल स्पेसिफिकेशन पब्लिक डोमेन में, पब्लिक डोमेन में लाइए।
वो पब्लिक डोमेन में ले गया
किसके इशारे पे ये प्रश्न उठा था?
चीन के इशारे पे।
डोकलाम में चाइनीज एनवॉय के साथ आप क्या कर रहे थे? टेंट में बैठ के।
हक्का नूडल्स खा रहे थे।
कैलाश मानसरोवर गए तो आप इंडियन पोस्ट पे क्यों गए? तो झोला लेके, जो झोला में कौन सी डॉक्यूमेंट थी जो आपने वहां एक्सचेंज किया चाइनीज के साथ?
और नेपाल के रास्ते क्यों गए, अपनी सिक्योरिटी क्यों छोड़ के गए?
बस स्टैंडिंग कमेटी ऑफ डिफेंस के आप मेंबर हैं और सितंबर और 2019 से 11 बार आप एब्सेंट रहे हैं। जब आप बोल रहे हैं कि गवर्नमेंट्स हो रही है तो भाई मेरे, आप स्टैंडिंग कमेटी ऑफ डिफेंस के मेंबर हैं, ग्यारह बार एब्सेंट क्यों थे आप? देश की सुरक्षा से जुड़ी हुई बात वो तो सबसे इंपॉर्टेंट है। आपका परिवार भी यदि आईसीयू में है तो you have to attend that meeting.
Right.
कहां थे आप? ग्यारह ग्यारह बार कहां थे? वहां क्यों नहीं मुद्दा उठाया अटेंड करके? आप भारत जोड़ो यात्रा में क्यों मुद्दा उठा रहे हो? उसके बाद जिस तरह से अभी अटल टनल बना है, ग्यारह मोदी जी के बाद ग्यारह जो स्ट्रेटजिक टनल्स वगैरह हैं बन ऑपरेशन ऑपरेटिव हो जा रहे हैं। श्रीनगर और लद्दाख, लेह, मैं लेह में नौकरी किया हूँ, कनेक्टिविटी विंटर में बहुत ख़राब हो जाती है बर्फ़ की वजह से, तो वही हिमाचल प्रदेश वाला हम लोग को रूट लेना पड़ता है। तो जितना सामान हमको चाहिए ट्रुप्स को मेंटेन करने के लिए, हम लोग हम लेह में थे, एडवांस विंटर स्टॉकिंग हम लोग करते थे एडवांस में कि भाई आठ दस महीना निकल जाए बिना पंगा के। अब ये जो ऑल वेदर टनल्स बन रहे हैं, twenty four by seven three sixty five days connectivity होगा, हमें क्या डर है? तो जो I L seventy six पे लोड था खाना ये सब जाने का, वो लोड कम हो जाएगा। अब उसको हम खाली मैन पावर शिफ्टिंग के लिए, कैश इवैक के लिए, कैजुअलिटी इवैक्यूएशन के लिए इस्तेमाल करेंगे। ये फर्क। जब वाजपेयी जी ने ब्रह्मोस का डेवलपमेंट शुरू किया और अनफॉर्चुनेटली उनकी सरकार गिर गई, तो सोनिया गांधी ने क्यों ब्रह्मोस को
इंस्टॉल करवा दिया,
क्यों इंस्टॉल करवाया, किसके इशारे पे? उसके बाद 27 अप्रैल 2013 को जब मीडिया ने पूछा कि चाइनीज 19 किलोमीटर अंदर आ गए हैं, तो मनमोहन सिंह कहते हैं इसको अधिक तूल देने की जरूरत नहीं है, मतलब इसको ज़्यादा बहुत इंपॉर्टेंट समझने की जरूरत नहीं है।
देश का प्रधानमंत्री कह रहा है ये बात, देश का प्रधानमंत्री कर रहा है कि घुस आए हमारे घर में, इसको ज्यादा इंपॉर्टेंस मत दीजिए।
इंपॉर्टेंस मत दीजिए, वो हमारा इलाका नहीं है।
लेफ्टिनेंट जनरल वी के शर्मा जो बाद में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बने, जब वो ईस्टर्न आर्मी कमांडर थे, मतलब हेडक्वार्टर ईस्टर्न कमांड के बॉस थे और लेटर चीफ भी बने, तो उन पर दबाव डालेगा कि वांगडुंग से उन्नीस सौ सतासी में दबाव डाला गया कि विड्रॉ करो। जब वो नहीं माने तो अब मैं जो बोलने जा रहा हूं तो आप हिल जाओगे। राजीव गांधी, राजीव गांधी पर्सनली तवांग में गए जनरल वी के शर्मा पे दबाव डालने के लिए कि विड्रॉ कीजिए, और उनको ये कहा, हुक्म बहुत साफ है, you are not suppose to fire at Chinese, Chinese पे आप फायर गोली नहीं चला सकते। मनीष, देश का प्रधानमंत्री। और अब हमको आता है वो जो गैस लीक हुआ था तो राजीव गांधी छोड़ने गया था एयरपोर्ट पे भोपाल,
भोपाल, भोपाल गैस कांड में।
और ये बात करते हैं मोदी सरकार का। और
अब ये बताइए कि मोदी सरकार के आने से क्या-क्या बदलाव हुआ?
बताओ, पहला चीज स्ट्रेटजिक मैसेजिंग, बहुत क्लियर संदेश चीन को कि आंख में आंख मिला के देखेंगे, लक्ष्मण रेखा क्रॉस किया तो सटम साठम क्षमाचरित, तुम्हारी तुम्हारी भाषा में जवाब देंगे। पहली बार हिंदुस्तान और चाइना के रिश्ते में मनीष, पैंगोंग सो के जब हम माउंटेन टॉप्स पे, चाहे गुरखा टॉप हो या हेलमेट टॉप हो, सब जगह जाके हम बैठ गए थे और मोल्डो गैरिसन, चाइना का मोल्डो गैरिसन को by fire and by observation dominate कर रहे थे, चाइना हिल गया। तो पहली बार वो विड्रॉ किया था, first time in the history of China withdraw किया था। उसके बाद जब मोदी जी दिवाली में जाके ट्रुप्स के साथ दिवाली मनाते हैं तो संदेश का पाक, पाकिस्तान चीन को लग नहीं रहा है कि कितना सपोर्ट है प्रधानमंत्री को।
बिल्कुल।
यो यो प्रधानमंत्री थोड़ी है जो इकहत्तर बार में शिमला में सब कुछ गवा दिया, ये मोदी जी हैं। उसके बाद 50,000 ट्रुप्स पोजीशन कर दिया गया है परमानेंटली।
परमानेंटली,
भाई जितना तुम्हारे ट्रुप्स हैं उतना हम रखेंगे, मैचिंग कैपेबिलिटी। उसके बाद लेटेस्ट मिसाइल सिस्टम डिप्लॉय हुआ है, रफाल अंबाला में डिप्लॉयड है, एक और जगह ईस्ट में है, छोड़ दी उसका नाम। अग्नि फाइव कुछ ही दिन पहले सक्सेसफुली टेस्टेड, पूरा नॉर्थ ऑफ चाइना हमारे रेंज में है। एडवांस लैंडिंग ग्राउंड की संख्या बढ़ाई गई है, जो जो रिपेयर खोजता था उसको रिपेयर किया गया है। लाइट टैंक बहुत जल्दी हम लोग लाइट लाइट टैंक बना के वहाँ डिप्लॉय करने जा रहे हैं, बिकॉज माउंटेन वॉरफेयर में जो हेवी टैंक्स होता है, जब टी फिफ्टी उसकी उसकी मैन्यूवरेबिलिटी नहीं होती है,
वो नहीं चल पाता है, मूव करने में दिक्कत होती है।
दिक्कत होती है। तो जब लाइट टैंक होगा तो कहीं पे चल जाओ, घुस जाओ, फायर कर दो। तो ये सब कौन कर रहा है? और सबसे बड़ी बात, कि मोदी जी ने तो पैसा नहीं लिया मोदी फाउंडेशन में।
सही बात है।
सीआईए का रिपोर्ट है मनीष मोदी जी के बारे में, ये विश्व का इनकरप्टेबल लीडर है, मतलब जिसको आप घूस नहीं दे सकते, इनकरप्टेबल है, उसको आप ब्राइब कर ही नहीं सकते। ये सीआईए का रिपोर्ट है अमेरिका का। तो जो आदमी इतना ऑनेस्ट है, इतना साहसी है कि ना भारत माँ को झुकने देंगे ना उसको ये तड़पाने देंगे किसी को, तो, तो क्या दुश्मन चुपचाप देख नहीं रहा है कि क्या?
तो क्या ऐसा लगता है आपको कि चूंकि चीन जो है वो पूरी तरीके से इस सरकार के जाल में फंसता हुआ नजर आ रहा है, इसलिए ये हिंदुस्तान में इस तरह के माउथ पीसेस को जो है पैदा कर रहा है कि जो बार-बार आर्मी के मोराल को जो है वो डाउन करे?
दो, दो मकसद, तीन, तीन बातें आपने जो कहा ये आर्मी के मोराल को, पहली बात तो मैं कह देना चाहता हूँ, आर्मी को मोराल पे कोई फर्क नहीं पड़ता है ऐसे ऐसे लोगों की बातचीत से। हाँ, हम इनका डीएनए जानते हैं, चरित्र जानते हैं, व्यवहार जानते हैं, सोच जानते हैं, भूख किस चीज़ का है सब जानते हैं, और देश के लिए देश के साथ क्या देशद्रोह क्या है सब जानते हैं।
राइट।
हमको कुछ नहीं फर्क, फर्क पड़ता है। We care a damn about their attitude and statement, पहली बात। दूसरी बात है, मेरी जो सोच है, मुझे लगता है कि ये चीन के इशारे पे नाचते हैं, और इशारे पे ही नाचते हैं नहीं, चीन को खुश करते हैं। देखा बॉस, आपने कहा, आपने कहा, तुमने फरमाया, हमने पेश किया, देखा तो कुछ और पैसा दे दो भाई, कुछ तो।
हमने, आपने कहा, मैंने कर दिया,
अभी तो राजीव गांधी फाउंडेशन में तो मतलब वाइट, वाइट एंट्री था, लेकिन ब्लैक एंट्री ऐसा कैसे कैसे आता होगा भगवान जाने।
बंद राइट।
तो सवाल यह है कि फिर पाकिस्तान को खुश, अब जब मनीष शंकर अय्यर जाता है पाकिस्तान में कि मोदी जी को हटाने में मदद करो, तो इनका रिश्ता, कांग्रेस पार्टी का रिश्ता चीन से और पाकिस्तान, ये तो एस्टैब्लिश्ड है। तो प्रश्न उठता है, मैं डिप्लोमेटली प्रश्न रेज कर रहा हूं, क्या ये देशभक्त हैं? उसका विपरीत वर्ड है, वो आप समझ जाइए मैं क्या कहना चाहता हूं।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद राहुल गांधी के झूठे बयानों के ऊपर सच बताने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और capital TV को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।